आइए जानते हैं आज की कुछ प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय खबरों को। उससे पहले एक नजर आज के हेडलाइंस पर। मैं झबुआ लोकसभा चुनाव के लिए नहीं आया हूं, 370 पार सीटों के लिए पीएम मोदी ने बताई जड़ी बूटी। पीएम मोदी ने बताया BJP लोकसभा में कैसे छुएगी 370 का जादुई आंकड़ा। भगवान शिव की तरह जहर, प्रियंका और सचिन पायलट का जिक्र कर भावुक हुए आचार्य प्रमोद कृष्णम। नौकरी की तलाश में बिहार से हल्द्वानी पहुंचा, हिंसा में गोली लगने से मौत। ईरान किस पॉलिटिक्स के तहत अरब जगत में आगे बढ़ रहा है दुनिया जहान। गाजा के रफाह में इजरायली हमलों में 44 फिलिस्तीनियों की मौत, मरने वालों में 1/3 बच्चे। भारतीय बॉन्ड बाजार पर बढ़ा विदेशी निवेशकों का भरोसा, फरवरी में अब तक किया इतने करोड़ रुपए का बम्पर निवेश। दूसरे दिन चली शाहिद कपूर कृति सैनन की आंधी, फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर कर ली अंधाधुंध कमाई। और फाइनल मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया का धमाका, सबसे बड़ा स्कोर बनाकर रचा इतिहास। रोक दो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी झबुआ पहुंच गए हैं। इससे पहले इंदौर एयरपोर्ट पर BJP नेताओं ने उनका स्वागत किया है। इसके बाद हेलीकॉप्टर के जरिए वह झबुआ पहुंचे। नई सरकार बनने के बाद पहली बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मध्य प्रदेश आए हैं। झबुआ पहुंचने के बाद पीएम मोदी को मंच पर सीएम मोहन यादव ने सम्मानित किया। इसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंच से अलग अलग परियोजनाओं का शिलान्यास किया है। इसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंच से अलग अलग परियोजनाओं का शिलान्यास किया। इसके साथ ही रेलवे के कार्यों का लोकार्पण किया। आदिवासी महाकुंभ को संबोधित करते हुए पीएम मोदी ने कहा कि मैं लोकसभा चुनाव के लिए नहीं आया हूं, मैं यहां की जनता को आभार करने आया हूं। 17वीं लोकसभा खत्म हो चुकी है। इसके साथ ही पीएम मोदी ने चुनाव रैलियों का आगाज कर दिया है। रविवार को उन्होंने मध्य प्रदेश के झबुआ में कई परियोजनाओं का शिलान्यास किया। इस दौरान उन्होंने कांग्रेस पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि विधानसभा चुनाव में एमपी ने बता दिया है कि लोकसभा में यहां की जनता का मूड रहने वाला है। कांग्रेस पार्टी के अनुशासनहीनता के आरोप में शनिवार को आचार्य प्रमोद कृष्णम को पार्टी से निष्कासित कर दिया गया। पार्टी की तरफ से निष्कासित किए जाने के बाद आचार्य प्रमोद कृष्णम ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कांग्रेस का जिक्र करते हुए कहा कि वह मैं हमेशा पार्टी की विचारधारा से जुड़ा हुआ हूं। इसके साथ ही उन्होंने पीएम मोदी का भी जिक्र किया और पीएम मोदी की बात करते हुए कहा कि जो सपना महात्मा गांधी ने देखा था उसको पीएम मोदी पूरा कर रहे हैं।
बिहार के आरा का एक युवक नौकरी की तलाश में उत्तराखंड के हल्द्वानी गया था। बीते दिनों यहां हुई हिंसा में गोली लगने से उसकी मौत हो गई। नौकरी की सूचना मिलने से पहले उत्तराखंड पुलिस की ओर से परिवार को मिली मौत की सूचना से मातम पसर गया। इसके बाद परिजन और रिश्तेदार नैनीताल पहुंचे। उनका कहना है कि बेटे का शव बनभूलपुरा रेलवे स्टेशन के ट्रैक पर मिला। उसके सिर पर कई गोलियां लगने के निशान हैं। जनवरी 2024 में मध्य पूर्व संघर्ष की चपेट में आ गया। इजराइल और हमास के बीच गाजा में युद्ध छिड़ गया। हूती विद्रोही गुट ने लाल सागर में जहाजों का अपहरण कर लिया। ईरान ने पड़ोसी देश पाकिस्तान की सीमा के भीतर मिसाइल हमले किए। इस हमले ने कई लोगों को चौंका दिया, खास तौर पर पाकिस्तान को, क्योंकि यह दोनों एक दूसरे के सहयोगी हैं। जवाब में पाकिस्तान ने भी ईरान पर हमले किए। दोनों देशों ने हमलों को आत्मरक्षा के लिए की गई कार्रवाई बताते हुए कहा कि वो सीमा पार आतंकवादियों के ठिकानों को निशाना बना रहे हैं। इजराइल की ओर से किए गए हवाई हमलों में शनिवार को गाजा के रफाह क्षेत्र में कम से कम 44 फिलिस्तीनी मारे गए, जिसमें 1/3 बच्चे हैं। ये हमले इजराइल के प्रधानमंत्री के उस बयान के कुछ घंटों बाद किए गए, जिसमें उन्होंने जमीनी हमले से पहले दक्षिणी गाजा शहर से हजारों लोगों को निकालने के लिए सेना से योजना तैयार करने को कहा था। बेंजामिन नेतन्याहू ने इस योजना को लेकर ना तो विवरण दिया और ना ही समय की जानकारी दी, लेकिन इस घोषणा से दहशत फैल गई। इजराइल द्वारा क्षेत्र को खाली करने के लिए बार बार जारी किए जा रहे आदेश के बाद गाजा के 23 लाख लोगों में आधे से अधिक रफाह की ओर चले गए हैं। विदेशी निवेशक भारतीय शेयर बाजार से पैसा निकाल रहे हैं, लेकिन भारतीय बॉन्ड बाजार पर उनका भरोसा बढ़ गया है। विदेशी पोर्टफोलियो निवेशक भारतीय बॉन्ड बाजार में लगातार निवेश कर रहे हैं। जेपी मॉर्गन इंडेक्स में भारत सरकार के बॉन्ड को शामिल किए जाने और व्यापक रूप से अर्थव्यवस्था के स्थिर परिदृश्य के चलते विदेशी निवेशक खूब निवेश कर रहे हैं। विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों ने इस महीने अब तक देश के ऋण या बॉन्ड बाजार में शुद्ध रूप से 15,000 करोड़ रुपए से ज्यादा का निवेश किया है। इससे पहले एफपीआई ने जनवरी में बॉन्ड बाजार में 19,836 करोड़ रुपए डाले थे, जो 6 साल से अधिक समय का सबसे ऊंचा मासिक आंकड़ा है। इससे पहले जून 2017 में एफपीआई ने बॉन्ड बाजार में 25,685 करोड़ रुपए का निवेश किया था। शाहिद कपूर और कृति सैनन की रोमांटिक कॉमेडी फिल्म तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया शुक्रवार को थिएटर्स में दस्तक दे चुकी है। वैलेंटाइन वीक पर रिलीज हुई ये फिल्म दर्शकों को बहुत पसंद आ रही है। मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छी शुरुआत की है, लेकिन अब वीकेंड पर फिल्म की कमाई में जबरदस्त उछाल देखने को मिला है। तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया ने दूसरे दिन बॉक्स ऑफिस पर बम्पर कमाई भी की है।
दक्षिण अफ्रीका के बेनोनी में रविवार को खेले जा रहे अंडर-19 विश्व कप फाइनल में ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए 253 रन बनाए। अब भारत को इस रिकॉर्ड स्कोर का पीछा करना है। यह किसी भी अंडर-19 विश्व कप फाइनल का अब तक का सबसे बड़ा स्कोर है।